हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं Rupesh Yadav और इस वीडियो में हम लोग roman number system को देखेंगे। ये जो क्लास आप देख रहे हैं वो मिशन ग्रुप डी 2022 के अंतर्गत, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ प्ले स्टोर से Maths Vatika एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का क्लास और इस वीडियो को देखने के बाद roman number system का कोई भी क्वेश्चन आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, चलिए देखिएगा, छोटे छोटे संख्याओं को आपने रोमन नंबर में तो कन्वर्ट किया ही होगा। जैसे एक के लिए हम लोग आई का प्रयोग करते हैं। ओके, चलिए देखिएगा, आराम से समझिएगा पहले। उसी तरह से पाँच के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, भी का। दस के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, एक्स का। उसी तरह से एल प्रयोग करते हैं हम लोग पचास के लिए, सी प्रयोग करते हैं हम लोग सौ के लिए, डी जो है वह आपका पाँच सौ के लिए, और उसी तरीके से एम जो है वह आपका किसके लिए आएगा, एक हज़ार तक के लिए। अभी हम लोग एक हज़ार तक के संख्याओं को रोमन में कन्वर्ट करना सीखेंगे और यहीं से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, चलिए, तो यह तीनों वैल्यू तो आपको याद रहता है, है ना। आई एक के लिए, भी पाँच के लिए और एक्स किसके लिए, दस के लिए। अब इस तीनों को देखिए कैसे याद करेंगे। देखिए याद रखिएगा आप एल सी डी, ठीक है, एल सी डी टीवी होता है, एल सी डी मॉनिटर होता है, तो आप एल सी डी याद रखिएगा। एल से क्या होगा, पचास होगा। सी से, वैसे भी सी से सेंचुरी होता है और सेंचुरी का मतलब सौ होता है, तो सी से सौ हो जाएगा और डी से कितना हो जाएगा, पाँच सौ। और अब तक में जो सबसे बड़ा वैल्यू है वो है आपका एम, तो एम का मतलब कितना हो जाएगा, एम का मतलब आपका एक हज़ार हो जाएगा। तो I hope कि इतना आपको याद हो गया होगा। एल सी डी मुख्य रूप से हमें यही याद रखना है, पचास सौ पाँच सौ, एल सी डी पचास सौ पाँच सौ और एम का मतलब क्या होगा, एक हज़ार हो जाएगा। ठीक है, चलिए इतना क्लियर हो गया। अब हम लोग कुछ रूल्स को देखते हैं। दो रूल्स यहाँ पे काम करता है। रूल नंबर एक देखिए क्या है। देखिए आई एक्स सी एम ही रिपीट करेगा और वह भी अधिकतम तीन बार। यानी किसी भी नंबर को लिखने के लिए ना हम लोग इसको रिपीट कराते हैं। तो रिपीट कौन करेगा, रिपीट देखिएगा आई करेगा, ठीक है, इसके अलावा एक्स करेगा, साथ में देख लीजिए आई एक्स के अलावा सी और एम, इसके अलावा रिपीट कौन करेगा, सी करेगा और साथ में एम करेगा। यानी किसी भी वैल्यू को लिखने के लिए आप इसमें से कुछ सिंबल को रिपीट करा सकते हैं, लेकिन रिपीट करने वाला जो यहाँ पे लेटर होगा वह आपका कौन होगा, आई होगा, एक्स होगा, सी होगा और एम होगा। सभी को गौर से देखिए, जिसको भी हमने घेर रखा है, यह एक है, यह दस है, यह सौ है और यह आपका एक हज़ार है। सब में आपको एक मिलेगा।
देखिए एक, दस, सौ, एक हज़ार, पहले एक, फिर दस गुना दस, फिर दस गुना सौ, फिर दस गुना एक हज़ार, ठीक है। तो यह सब क्या होता है, यह सब आपका रिपीट करता है, और रिपीट करता है वह भी अधिकतम कितना बार रिपीट करेगा, तीन बार। इसको भी हम लोग तीन बार से ज़्यादा रिपीट नहीं कराएंगे। और बाकी जो भी बच गया भी, इसको आप रिपीट नहीं कर सकते हैं, एल को आप रिपीट नहीं करा सकते किसी भी नंबर को लिखने के लिए, साथ में डी को भी आप रिपीट नहीं करा सकते हैं। याद रखने का तरीका हमने आपको क्या बताया कि दस के गुणज में आपका रिपीट करता है, पहले तो एक, फिर इसका दस गुना, फिर इसका दस गुना, फिर इसका दस गुना, ओके। जैसे देखिए हमने अगर एक हमें लिखना है तो हम क्या करेंगे, ऐसे लिखेंगे आई, दो लिखना है तो इस तरीके से लिखेंगे, तीन लिखना है तो इस तरीके से लिखेंगे। अच्छा चार लिखने के लिए क्या इसको हम चार बार लिखते हैं? नहीं, इस तरीके से आप इसको नहीं लिख सकते हैं। यही चीज़ तो वहाँ पे बोला गया है, आप ऐसे नहीं लिख सकते हैं, ऐसे लिखिएगा तो गलत हो जाएगा। रिपीट यह जरूर करेगा, I repeat आप करा सकते हैं, लेकिन अधिकतम कितना बार, तीन बार। तो एक लिख सकते हैं, दो लिख सकते हैं, तीन लिख सकते हैं, लेकिन चार लिखने के लिए आपको इसका प्रयोग चार बार नहीं करना है। उसी तरीके से एक बार लिखिएगा तो दस होगा, इसको दो बार लिखिएगा तो बीस होगा, तीन बार लिखिएगा तो कितना होगा, तीस होगा। अब तीन से ज़्यादा बार इसको हम रिपीट नहीं करा सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से सी लिखेंगे तो सौ हो जाएगा, दो बार सी लिखेंगे दो सौ हो जाएगा, तीन बार सी लिखेंगे कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। तीन सौ, तीन से ज़्यादा बार इसको रिपीट नहीं करा सकते हैं। क्या एल को भी इस तरीके से रिपीट कराएंगे? सर एल को हम रिपीट नहीं करा सकते हैं, भी को हम लोग रिपीट नहीं करा सकते हैं। रिपीट हम लोग को किसको कराना है, आई, एक्स, सी और एम को ही, ठीक है। तो एक रूल तो आपका क्लियर हो गया कि केवल आई, एक्स, सी और एम ही रिपीट करेगा। और रूल नंबर दो देखिए, बस खत्म आपका, इसको आप समझ जाते हैं, आपका roman number system पूरी तरह से खत्म। रूल नंबर दो है कि छोटी वैल्यू अगर बाद में आएगी तो प्लस होगा। अगर छोटी वैल्यू क्या करते हैं हम, बाद में रखते हैं तो मान आपका प्लस होगा, और छोटी वैल्यू पहले रखते हैं तो मान माइनस हो जाएगा। छोटी वैल्यू को बाद में रखने पर वैल्यू क्या होगा, प्लस होगा, और छोटी वैल्यू को पहले रखते हैं तो मान माइनस हो जाएगा। जैसे देखिए यह क्या है आपका, यह आपका दस है। अब यहाँ पे रखे हैं हम आई, इसका वैल्यू क्या होता है एक, तो छोटी वैल्यू बाद में आया है तो मान प्लस हो जाएगा, तो दस और एक कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। अच्छा देखिए यहाँ पे, यहाँ लिखे हैं हम दस और इसके पहले हम लिखे एक, यही तो है एक्स, इसके पहले एक, तो दस से पहले एक आया है यानी छोटी वैल्यू पहले आया है तो मान माइनस हो जाएगा, तो दस में से एक माइनस करेंगे क्या होगा, नौ हो जाएगा। यही चीज़ तो आपको बताया गया है, छोटी वैल्यू अगर बाद में तो मान प्लस होगा और छोटी वैल्यू अगर पहले तो मान क्या होगा, माइनस होगा। जैसे c से क्या होता है आपका, c से होता है सौ, यहाँ पे देख लीजिए, और x से दस, तो अगर बाद में x रखते हैं तो यह क्या होगा, सौ प्लस दस एक सौ दस हो जाएगा। लेकिन अगर आप x को पहले रखते हैं, c से पहले अगर आप x को रखते हैं तो सौ में से दस क्या होगा, माइनस, तो सौ में से दस माइनस करिए क्या हो जाएगा, नब्बे। यही चीज़ आपको यहाँ पे बताया गया है कि छोटी वैल्यू अगर बाद में आती है तो मान आपका प्लस हो जाएगा और छोटी वैल्यू अगर पहले आता है तो मान क्या होगा आपका, माइनस हो जाएगा। तो इन रूल को आप ध्यान रखिएगा, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब किसी भी नंबर को हम लोग बहुत ही आसानी से roman number system में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए आइए किसी एक को पहले यहाँ पे ट्राई करते हैं, फिर आगे क्वेश्चन हम लोग लेंगे। मान लीजिए कि हमें यहाँ पे लिखना है 633, बहुत ही ध्यान से समझिएगा क्या लिखना है हमें, 633 लिखना है। तो जब बड़ी वैल्यू आए तो आप ऐसा करना कि अगर तीन अंक का संख्या है तो पहले आप उसको तीन अंक में, फिर दो अंक में, फिर एक अंक में लिखिएगा। तो 633 के लिए हम क्या लिख सकते हैं, पहले 600 लिख सकते हैं, उसके बाद देखिए उसके बाद दो अंक में लिखेंगे तो 30 और फिर एक अंक में लिखेंगे तो 3, 633 हो गया। 633 को आपको क्या करना है, पहले तीन अंक में, फिर दो अंक में, फिर एक अंक में, आराम से पहले समझिए, फिर डायरेक्टली भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। अब पहले हमें 600 चाहिए तो 600 के लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे d का मतलब कितना हो जाएगा, d का मतलब होता है 500 और इसके बाद अगर c लिख देते हैं तो 600 हो जाएगा। D का मतलब कितना, 500 और इसके बाद अगर 100 लिखते हैं तो 600। अब 30, 30 के लिए क्या लिखेंगे हम, x को तीन बार लिखेंगे तो 30 हो गया। चलिए 630 हो गया। और अब हमें तीन लिखना है, तीन के लिए i को तीन बार लिख लीजिए, बस यही आपका किसका वैल्यू हो गया, 633 का वैल्यू हो गया। ठीक है, अभी बहुत सारा हम लोग एग्जाम्पल लेंगे। 633 लिखना था तो हम क्या करेंगे, इसको पहले तीन अंक में, फिर दो अंक में, फिर एक अंक में। 600 कैसे लिखेंगे, तो 500 है हमारे पास, 500 के बाद 100 लिखेंगे 600 हो जाएगा, तो 500 के लिए D, 100 के लिए C, D और C 600 हो गया। उसके बाद 30 लिखना था तो x को तीन बार लिखेंगे तो 30 हो जाएगा। इसके बाद तीन लिखना था तो आई को तीन बार लिखेंगे, यह क्या हो गया आपका 633 हो गया। ओके, चलिए कोई भी नंबर बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे अगर हमें 10 लिखना है तो हम क्या करेंगे, x लिखेंगे 20 के लिए दो बार लिखेंगे, 30 के लिए तीन बार लिखेंगे, यह 30 हो गया। अच्छा 40 के लिए क्या करेंगे, अब चार बार नहीं लिखेंगे तो 50 लिख लिए, ठीक है। 50 के लिए क्या लिखते हैं, एल, और 50 से पहले एक्स लगा दिए, यह वैल्यू किसका हो गया, 40 का हो गया। आगे देखिए 50 एल, एल का वैल्यू तो आपका 50 ही होता है, 60 तो एल के बाद दो बार एक्स, एक बार एक्स 60 हो गया। 70 तो एल के बाद देखिए 50 60 70, 80 लिखना है तो 50 60 70 80। अब चार बार इसको नहीं लिख सकते हैं तो अब हमें क्या लिखना है, 90। तो 90 के लिए अब हम एल का प्रयोग नहीं करेंगे, हम क्या लिखेंगे 100, और 100 के पहले लिखेंगे 10, 100 माइनस 10 कितना हो गया 90। उसी तरह से यह वैल्यू किसका हो जाएगा, 100 का, 110, 120 का वैल्यू 100 प्लस 10 प्लस 10, 130 का वैल्यू 100 प्लस 10 प्लस 10, 130 हो गया। 140 तो हम क्या करेंगे, पहले 100 लिखेंगे, उसके बाद देखिए 40 लिखना है ना, तो 40 कैसे लिखेंगे, 50 हो गया, 50 के पहले हम 10 लगा देंगे, 50 माइनस 10 40, यानी यह आपका 140 हो गया। इसे हम चार बार नहीं लिख सकते, 140 तो पहले 100 लिखिए फिर 40, 100 के लिए सी और 40 के लिए क्या लिखेंगे, एल होता है 50, 50 के पहले अगर हम 10 लिखते हैं है ना, यानी एक्स लिखते हैं तो 40 हो गया, तो यह आपका हो गया 140। बहुत ही आसानी से आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से 500 के लिए किसका प्रयोग करना है आपको, देख लीजिए यहाँ पे डी का प्रयोग करना है 500 के लिए, और 1000 के लिए किसका प्रयोग करना है, 1000 के लिए आपको प्रयोग करना है एम का। ओके, चलिए अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन के ऊपर। देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग आते हैं क्वेश्चन के ऊपर, यहीं पे हम क्वेश्चन लिखते हैं और उसका सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। चलिए हटाइए, अगले पेज पे ही आ जाते हैं। यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं जो मेन कॉन्सेप्ट था वह आप सीख चुके हैं। देखिएगा यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है जिसको हम लोगों को रोमन में कन्वर्ट करना है। जैसे 733 है, कैसे करिएगा आप इसको? 733 को पहले आप लिखिए तीन अंक में तो 700 हो जाएगा। फिर अब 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 आपको क्या करना है, इसको इसको लिखना है दो अंक में तो 30 और फिर एक अंक में तो 7, 737 हो जाएगा। अब 700 के लिए क्या लिखिएगा, डी का मतलब होता है 500, ध्यान से समझिएगा, डी का मतलब क्या होता है 500, और दो बार सी लिखेंगे, सी का मतलब होता है 100, तो एक बार सी 100, एक बार और सी तो 100, 700 हो गया। हमें क्या लिखना है, 700 लिखना है। तो 700 के लिए क्या लिखेंगे, डी सी सी। जैसे 100 के लिए फिर से देखिए, 100 के लिए सी, 200 के लिए डबल सी, 300 के लिए ट्रिपल सी। अब 400 के लिए तो चार बार नहीं लिख सकते हैं, तो हम 500 लिखेंगे और 500 के पहले सी लिखेंगे, ठीक है। चलिए उसी तरह से 500 के लिए डी, 600 के लिए डी के बाद एक बार सी, 600 के छः सौ हो गया 700 ऐसे लिखेंगे, 800 डी के बाद कितना बार सी लिखेंगे, तीन बार सी लिखेंगे, 800 हो गया। 900 के लिए अब क्या करेंगे, अब हम लिखेंगे 1000 और 1000 के पहले लिखेंगे 100, 900 हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम लिखेंगे तो 1000 हो जाएगा। 100, 200, 300, 400 है ना, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, यहाँ पे 900 और 1000 हो गया। आसानी से आप लिख सकते हैं, बस एल सी डी आपको याद रखना है। एल मतलब 50, सी मतलब कि सौ और डी मतलब कि 500, ठीक है, और एम सबसे बड़ा वैल्यू अभी तक में 1000 हो जाएगा, ठीक है। तो 700 पहले लिखेंगे तो 700, डी का मतलब होता है 500, उसके बाद दो बार से लिखेंगे 700 हो गया। आगे चलिए, अब 30 लिखना है तो कितना बार एक्स लिखना पड़ेगा, तीन बार एक्स, 30 हो गया। अब 7 लिखना है तो 5 और 2 7 हो गया। यही वैल्यू किसका होगा, यही वैल्यू आपका 733 का हो गया। बहुत ही आसानी से आप लिख सकते हैं। नौ सौ तिरपन है, क्या करेंगे हम, सबसे पहले आप इस नंबर को लिखिए तीन अंक में तो 900 हो गया, उसके बाद दो अंक में तो 50 और फिर एक अंक में तो तीन, नौ सौ तिरपन हो गया। 900 को सबसे पहले आप कन्वर्ट करिए रोमन नंबर में, तो 900 के लिए क्या लिखेंगे, देखिए एम का मतलब तो 1000 होता है, तो 1000 के पहले अगर सी लगा दिए 900 हो जाएगा। देखिए यहाँ पे यह वैल्यू 800 का है और यह किसका है, 900 का है। एम का मतलब 1000, 1000 के पहले 100 अगर लगा देते हैं तो 900 हो जाएगा, छोटी वैल्यू पहले होगा तो माइनस, तो 900 हो गया। अब 50, तो 50 के लिए तो एल होता है और उसके बाद 3, तो 3 तो आप ऐसे लिखिएगा, हो गया आपका वैल्यू कितना, नौ सौ तिरपन। आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे चलिए सात सौ नवासी को कन्वर्ट करते हैं, फिर वही तरीका, क्या करेंगे, सबसे पहले इसको तीन अंक में लिखेंगे तो 700 हो जाएगा, उसके बाद दो अंक में तो 80 होगा, फिर एक अंक में तो क्या लिखेंगे 9, सात सौ नवासी हो गया। कन्वर्ट करिए, 700 के लिए क्या लिखिएगा, डी का मतलब, डी का मतलब होता है 500 और दो बार सी लिखेंगे 700 हो गया। चलिए 700 हो गया है, ठीक है। अब हमें लिखना है 80, तो 80 कैसे लिखेंगे, 50, 60, 70, 80 हो गया। और अब हमें 9 लिखना है तो 9 तो ऐसे ही लिखेंगे ना, यही वैल्यू 9 का होगा ना, ये कितना हो गया आपका सात सौ नवासी। पहले 700 के लिए तो 500 के लिए डी, और उसके बाद 500 के लिए क्या लिखेंगे हम लोग डी, और उसके बाद 700 के लिए दो बार सी लिखेंगे, 700 हो गया।
अस्सी है तो अस्सी कैसे लिखिएगा, पचास प्लस तीस अस्सी हो जाएगा, यही तो होगा। तो यहाँ पे हो गया आपका पचास के लिए क्या लिखेंगे, एल, और उसके बाद तीस, यह वैल्यू अस्सी का है और इसके अलावा यह वैल्यू नौ का है, नौ तो ऐसे ही लिखेंगे, तो सात सौ नवासी का वैल्यू आ गया। आसानी से आप कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए अब नौ सौ बहत्तर को भी हम लोग कन्वर्ट करके चेक करते हैं। हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको लिखेंगे तीन अंक में, तो नौ सौ हो गया, उसके बाद दो अंक में तो सत्तर और फिर एक अंक में तो दो, नौ सौ बहत्तर हो गया। नौ सौ के लिए क्या लिखिएगा आप, सोचिए जरा सा, नौ सौ के लिए, नौ सौ के लिए हम लिखेंगे, देखिए एम का मतलब क्या होता है सर, एम का मतलब तो होता है एक हज़ार, और एक हज़ार के पहले अगर आप सी लगाते हैं तो नौ सौ हो जाएगा। एम का मतलब तो एक हज़ार होता है ना, एल सी डी एम, तो एम के, एम का मतलब एक हज़ार, एक हज़ार के पहले सी लगाइएगा, नौ सौ हो गया, ठीक है। अब लिखेंगे सत्तर, तो सत्तर यह हो गया पचास, साठ, सत्तर, सत्तर हो गया, और अब दो लिखेंगे, नौ सौ बहत्तर हो गया। बहुत ही आसानी से आप किसी भी नंबर को ना roman number system में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है कि इसी तरह का नंबर ले करके और आपको उसको प्रैक्टिस करते रहना है। अब अगर मान लीजिए कि roman number system में ही कोई संख्या दे दिया जाए और आपको बोला जाए कि भाई इसको कन्वर्ट करिए आप, जो इसका वास्तविक रूप है यानी कि दाशमिक, मतलब इसका संख्यात्मक मान बताइए, तो क्या आप बता सकते हैं? जैसे क्वेश्चन इस तरीके से मिले आपको, ठीक, इस तरीके से एम सी, अब बोलिए यह इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, तो गौर से देखिएगा, एम का मतलब कितना होता है, एक हज़ार होता है, और यह दो सौ है तो बारह सौ और नौ कितना हो जाएगा, बारह सौ नौ हो जाएगा। चेक करिए, बड़े बड़े आसानी से बता सकते हैं। एम का मतलब कितना, एक हज़ार, और यह दो सौ, बारह सौ, और यह कितना है आपका नौ है, बारह सौ नौ हो गया, ठीक है। उसी प्रकार से अगर इस तरीके से वैल्यू लिखा जाए, यहाँ पे देखिएगा ऐसे वैल्यू अगर लिखा जाए, इसको चेक करके बताइए कि यह कितना होगा। गौर से देखिएगा, सी का मतलब सौ, सौ के पहले दस है मतलब नब्बे और दो बिरानवे, यह वैल्यू किसका हो जाएगा, बिरानवे का हो जाएगा। तो इसी मेथड का उपयोग करके अगर रोमन नंबर में भी वैल्यू दे रखा हो तो उसका संख्यात्मक मान आप आसानी से बता सकते हैं। हालांकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए, तो दोनों ही टाइप से आप प्रैक्टिस जरूर करिएगा। तो आज के क्लास में इतना ही, और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you, जय हिंद।